नमस्कार, मैं हूं संदीप अखिल। आज हमारे साथ है chunavi charcha में रायपुर दक्षिण से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी सुनील सोनी जी। सोनी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
कैसी चल रही है तैयारी?
जबरदस्त तैयारी चल रही है, कार्यकर्ताओं ने कमर कस लिया है और सभी नेतागण जो है इस चुनाव अभियान के अंदर में जुट गए हैं और नौवीं बार जो है फिर से भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलाएंगे, इस बात का सभी ने संकल्प लिया है और जनता का भरपूर आशीर्वाद मिल रहा है। जब मैं दौरा कर रहा हूँ सड़क पे जनता जो है आशीर्वाद देने के लिए खड़ी रहती है।
जी।
माता बहनें, इनका सबका एहसान है कि ये सब अपना मानते हैं, प्रेम करते हैं। ये, ये जो है एक, हम लोग यही विरासत के अंदर में कमाए, यही हमारी मूल पूंजी है।
आप जो है रायपुर लोकसभा के सांसद रहे हैं, महापौर रहे हैं, इस चुनाव को कैसा देखते हैं आप?
देखिए, चुनाव हम पूरी ताकत के साथ में लड़ रहे हैं, अहंकार और घमंड नहीं है। मैंने अभी तक के कोई आरोप, कोई प्रत्यारोप नहीं रखा है।
जी, हमने देखा इसको।
जो वास्तविकता है इनकी, जो देख रहा है शहर, उस बात को मैं जनता को बता रहा हूं कि हमने विकास किया है, महापौर के रूप में इस शहर को गढ़ने का काम किया।
हाँ
चुनौती मिली थी हमारे सामने में, एक चुनौती थी, बहुत बड़ी चुनौती थी। एक मात्र सड़क जो है वो डिवाइडर वाली जयस्तंभ चौक मिली थी और इसको राजधानी का आकार देना, और इस शहर के अंदर में चौड़ी चौड़ी सड़कें, जेल रोड से प्रारंभ किया, जेल के अंदर से सड़क, और जेल के अंदर की सड़क का मैं आज पहली बार आपके चैनल में इसका वाक्य बता रहा हूँ कि अगर इसका मैं किसी को श्रेय दूंगा, ठीक है हमने बनाया, लेकिन अगर श्रेय किसी को दूंगा तो बृजमोहन अग्रवाल जी को, क्योंकि वो होम मिनिस्टर थे।
जी। हम्म।
और उसकी कहानी पूरी नहीं बताऊंगा, बहुत फिल्मी स्टाइल के अंदर में वो बना था और वो निकल गया क्योंकि काम करने का जज्बा है।
हम्म।
हमने तय किया कि लॉन्ग टर्म विजन में इस शहर में काम होना चाहिए। इस शहर में ट्रैफिक सिग्नल नहीं हुआ करता था, हमने प्राइवेट पार्टनरशिप के अंदर में सभी चौकों के अंदर में ट्रैफिक सिग्नल लगाया। लोग हंसते थे, ये पागल आदमी है, रुकेगा कौन, लाल बत्ती पीली बत्ती समझते नहीं थे, जय स्तंभ में रस्सी बांध के रोकते थे। इस शहर में सब रुकना चालू हुए। आरसीबीएल कंपनी बनाकर सिटी बस चालू किया, सस्ता परिवहन लोगों को मिले, 150 एमएलडी का फिल्टर प्लांट, 32 टंकी, राइजिंग लाइन, सब पूरा काम कि आने वाला 50 साल पानी समस्या से मुक्त हो।
वो तो बहुत बड़ी, हाँ।
फिर कमी थी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में, फिर सांसद के रूप में अमृत मिशन में 450 करोड़ रुपया लाए, ये शहर पानी पिए। तो चौक चौराहे से लेके गार्डन से लेके शमशान घाट से लेके अवसर मिला, हमने एहसान नहीं किया। मैं आज बोलता हूँ एहसान नहीं किया, जनता ने विश्वास किया, हम विकास के माध्यम से उसका कर चुका है। इस धरती में अगर पैदा हुए हैं तो ये धरती अच्छा दिखना चाहिए, रायपुर अच्छा दिखना चाहिए। ये हमारा एक विजन है। बृजमोहन जी हम दोनों मिलकर खूब मेहनत के साथ में, परिश्रम के साथ में। राजेश मूणत जी भी उस समय मंत्री थे।
हम्म।
हम लोगों के अंदर में कभी ये नहीं था, हमारा एक ही विजन था, चाहे sunil सोनी हो, बृजमोहन जी हो, चाहे राजेश मूणत, शहर बनना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। इस विजन को लेकर जो है हमने इस शहर को गढ़ने का प्रयास किया। आने वाले समय के अंदर मैं विश्वास दिलाता हूं दक्षिण विधानसभा के लोगों को कि बृजमोहन अग्रवाल जी और हम दोनों मिलकर जो है दक्षिण विधानसभा में हम विकास के नए आयाम गढ़ेंगे।
जी।
आपको निराश नहीं होना पड़ेगा, आपकी समस्याओं का निराकरण करेंगे और ईमानदारी के साथ में करेंगे।
अभी बार-बार जो है विपक्ष आरोप लगाती है कि इनका कार्यकाल ऐसा था, और फिर उसके बाद बृजमोहन अग्रवाल जी ने जो आप काम बता रहे हैं उन्हीं कामों के बारे में उल्लेख किए। मतलब आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि भाई हमारे दायित्व है, हम इस काम को कर रहे हैं, कोई जताने वाली बात नहीं, ये शहर हमारा है, इसको संवारने की जिम्मेदारी हमारी है। लेकिन विपक्ष के इस आरोप को आप कैसे लेते हैं?
देखिए, sunil सोनी ने एक काम नहीं किया जो आरोप लगा रहे हैं। स्मार्ट सिटी के पैसे को लूट डाला, जनता को परेशान किया, तंग किया, अशांति फैलाने का काम किया। इस शहर को लॉन्ग टर्म विजन के अंदर में आगे खड़ा किया जा सकता था, लेकिन पैसा लूटने का काम किया। और केवल इस बात में कांग्रेस के लोग सक्रिय रहे हैं। कांग्रेस के जो लोग कह रहे हैं वो अपने महापौर और नेताओं से पूछे कि किस मामले में आप सक्रिय थे और ऐसा कौन सा पांच साल के अंदर एक आध काम बताए। आज जो है हमने मिलकर जो है बृजमोहन जी के साथ मिलकर जो है हमने आमापारा से लेकर तातियापारा तक के चौड़ीकरण किया। तातियापारा से आमा आ, सा, सा, अपना शारदा चौक 200 मीटर नहीं पहुंच पाए 15 साल में। हमने 70-30 के अंदर में लोन लिया था।
हम्म, ठीक।
हमने कहा था कि सरकार के पास में अगर इतना पैसा नहीं, हम लोन लेके और आने वाले समय में हम कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, 140 करोड़ रुपया मिलेगा, इसको लोन को हम चुकाएंगे और बचे पैसे से विकास करेंगे। विजन होना, अगर इस शहर के अंदर में काम करना है तो पहले ईमानदारी होना, और आप ईमानदारी के साथ में अगर काम करना चाहें तो कहीं रुकावट नहीं है, केवल इच्छा शक्ति होना चाहिए। और मैं आज, आज कह सकता हूं जनता को कि रमन सिंह जी के नेतृत्व में उस समय हमारे को पैसे की कमी नहीं हुई। आने वाले समय में विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व में जो है हमको पैसे की कमी नहीं होगी और हमारी नीयत भी साफ है कि हम इस शहर का विकास करेंगे।
रायपुर दक्षिण का एक अपना रिकॉर्ड रहा है, पूर्व चुनाव देखें तो बृजमोहन अग्रवाल जी भारी मतों से जीते थे रामसुंदर दास जी से। आपका कितने का टारगेट आप लेके चल रहे हैं और क्या आपके दिमाग में?
कार्यकर्ता मेहनत कर रहे हैं, जनता आशीर्वाद दे रही है।
जी
तय करेगी जनता और कार्यकर्ता मिलकर भारतीय जनता पार्टी के कमल छाप को कितने वोट से जिताना है। अच्छे अंतर के साथ में इस चुनाव को जीतेंगे और सबका साथ सबका विकास, सबके साथ मिलकर हम लोग जो है कोई किसी प्रकार का भ्रम का राजनीति नहीं करेंगे इस चुनाव के अंदर में। और जैसा हम इस चुनाव को लड़ते आए, लड़े हैं, फिर से हम ये बृजमोहन अग्रवाल जी चुनाव संचालक है, उनके नेतृत्व में लड़ रहे हैं।
हम्म।
मैं भी उनका चुनाव संचालन गया हूँ छः सात बार। तो हम लोग हम लोग जो है विकास को लेकर चुनाव लड़ते हैं और वही हम काम भी कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल रहे हैं आप। कल्याण जी आनंद जी की जोड़ी टाइप का लोग बोलते हैं, जब आप वो सांसद का चुनाव लड़ते हैं तो आप आ जाते हैं, अब वो लड़-, अब वो आप लड़ रहे हैं तो वो आ गए हैं। ये जोड़ी बड़ी गजब की है।
हाँ हाँ दुर्गा कॉलेज में मेरे सीनियर पहले प्रेसिडेंट वो थे, फिर मैं था।
आप बने, हाँ।
अटल जी सब लोगों को बताना चाहूँगा, मेरा वो सबसे प्रिय कार्यक्रम था छात्र जीवन का जो है। अटल जी से आग्रह किए थे, निवेदन किए थे। वो दुर्गा कॉलेज में जब आए थे तो उस कार्यक्रम का भी संचालन बृजमोहन जी ने किया था। ये बहुत कम लोगों को, नई पीढ़ी को मालूम नहीं है।
नहीं पता होगा, हाँ बिल्कुल नहीं पता होगा।
तो विकास एक विजन रहता है, मन लगता है, दोस्ती बढ़ती है उससे कि अगर दोनों का विजन एक है, हम लोग मिलकर काम करते हैं तो एक आत्मीयता बढ़ती है, जुनून रहता है, कुछ नया काम करके निकल जाए। ये एक जुनून और चुनौती रहती है जीवन में। वही रहता है कि आज दुनिया में नहीं रहेंगे तो लोग याद करें, लॉन्ग समय में आने वाली पीढ़ियाँ याद करें कि यहाँ पर गौरव पथ बन गया था, यहाँ पे मरीन ड्राइव बन गया था, यहाँ पर ये तालाब का सौंदर्यीकरण हो गया था, ये सड़क नई निकल कर आ गई थी। तो यही एक जीवन का है। और मैं विश्वास दिलाता हूँ कि आने वाले समय में आपको कहीं जन, दक्षिण विधानसभा की जनता कहीं निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आपको दिखेगा आपका sunil soni और बृजमोहन दोनों मिलकर हम लोग डबल इंजन की सरकार है, केंद्र और राज्य की दोनों योजना का आपको लाभ देंगे। और जो गरीब भाई बहन है बरसों से भटक रहे हैं, और कांग्रेस ने तो घोषणा पत्र में रखा था भाई, मैंने कहा वादा करना, वादे को नहीं भी निभाना, इसमें सक्रियता है कांग्रेस की, यही सक्रियता है।
वाह, बड़ी बात। हम्म।
तो ये ये जो है आने वाले समय में हम जो लोग नजूल में मकान बनाकर रखें उनको हम पट्टा दिलाएंगे, गरीब आदमी के जीवन में न्याय लाएंगे। ये हम आज जनता से वादा करते हैं। ये हमारा एक नया काम रहेगा कि वो अच्छा मकान बनाए, खुशहाली के साथ में बनाए।
एक बात चलती है कि युवा और आपकी उम्र को लेकर चर्चा हो रही है कि युवा और जो है एक साठ प्लस की उम्र के साथ व्यक्ति के साथ मुकाबला है, परंतु जितना मैं आपकी राजनीति को देख पाया हूँ, आप हैं बृजमोहन जी, ये ज़्यादातर युवाओं के साथ इनकी मित्रता है। भैया अभी तक हैं आप लोग दद्दू वाली स्थिति में कभी नहीं पहुंचे, इसको लेकर क्या कहना है आपका?
देखो देखो मैं मैं भी युवा हूँ भाई।
<laughs>
कभी जो है हमने, हम नौजवानों के साथ में, नए विजन के साथ में, नई सोच के साथ में उनसे सीख कर हम आगे बढ़ते हैं। कॉलेज की राजनीति से हमने प्रारंभ किया है, हम प्रेसिडेंट रहे हैं, वहाँ से हमने प्रारंभ किया है। तो जो भी अनुभव है वो अनुभव का लाभ इस शहर को मिले, ये ये हमारी प्राथमिकता है। मैंने कहा ये सब भ्रम फैलाना बंद कर दो।
अपनी उपलब्धि बताओ, अपने जीवन की उपलब्धि बताओ, बताओ कि कोई हमने, हम या अपने पार्टी की उपलब्धि बताओ, या नगर निगम है उसी के अंतर्गत रायपुर दक्षिण भी आता है, कोई नगर निगम की उपलब्धि बताओ कि जहां ईमानदारी से काम किया और लूटा नहीं हो आप हमारे जनप्रतिनिधि और ईमानदारी से काम किए हो, इस शहर में अशांति नहीं फैलाया, आतंक नहीं फैलाया, मन चाहे लोगों को ठेका नहीं दिया, कहीं पर मन चाहे वर्ग को जो है हम व्यवस्थापन नहीं दिया। बताओ तो सही इस शहर को। इस शहर शांति का टापू है, हमारी राजधानी छत्तीसगढ़ जो है शांति का टापू है, हम इसको बिगड़ने नहीं देंगे। भ्रम फैलाना बंद कर दे, लोग शांति से रहे, विकास के साथ में रहे, समस्या मुक्त रहे, उनके जीवन में उन्नति प्रगति आए। ये हमारा विजन है और इसी आधार पे हम चुनाव लड़ रहे हैं।
विष्णुदेव सरकार की जो योजनाएं हैं उसका कितना लाभ इस चुनाव में आपको मिलेगा?
सौ परसेंट इतना कम समय में जो है मोदी की गारंटी को विष्णुदेव जी ने पूरा किया, छोटी मोटी बात नहीं है। अभी फिर सबके खाते में हजार रुपये आ रहे हैं। ये हम एहसान नहीं कर रहे, वो छोटी छोटी आवश्यकता होती है, गरीब आदमी की आवश्यकता होती है। दिवाली का त्यौहार आ रहा है, छोटा छोटा रहता है, बच्चों की मांग को पूरा करने का जब निराश हो जाता है वो परिवार, वो बहन निराश हो जाती है, तो उसको एक छोटा सा सहयोग करना कि नहीं हम सरकार तुम्हारे साथ है। और जिस दिन लगती है, मैंने लोकसभा में भी कहा था कि प्रधानमंत्री मोदी जी की दो सौ दस योजना आम आदमी के जीवन में परिवर्तन करने वाली, और पहली बार आज़ादी के बाद में हुआ। लोगों को लगा कि मैं जिसको गर्मी के अंदर मैं लाइन लगाकर वोट दिया हूं वो सरकार मेरी है, मेरा प्रधानमंत्री है।
हम्म।
वही काम विष्णुदेव साय जी कर रहे हैं। उनको लग रहा है हमने अगर बदला है कांग्रेस को, बदला है तो ये जो सरकार बनी है ये हमारी सरकार है, हमारा मुख्यमंत्री है, हमारे मंत्री, हमारे विधायक है, हमारा सांसद है। ये भाव जब तक के नहीं आएगा और लोगों को लगेगा कि हम वोट क्यों दे रहे हैं, और वोट जब लाइन लगा कर दे रहा है, पसीना बहा रहा है वो लाइन के अंदर में, तो उसको कहीं ना कहीं और जब तक के राजनीतिक लोग राहत नहीं देंगे तो उसको कभी नहीं लगेगा।
हम्म।
उसको लगेगा हमेशा हम मैं छला गया।
ठीक कह रहे हैं।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं छलेगी, जो कहती है वो करती है, कथनी और करनी में अंतर नहीं है, उसी का परिणाम है। अभी इकतीस सौ रुपया इक्कीस क्विंटल फिर से हम किसानों का धान खरीदेंगे, उनके जीवन में उन्नति आए, अच्छी खेती करें। हम बाहर भेजें अपने धान का कटोरा है तो हमारा धान, हमारा चावल जो है बाहर दुनिया भर के अंदर में जाना चाहिए। हमारी पहचान दुनिया के अंदर अपने छत्तीसगढ़ की पहचान बनना चाहिए। इस दिशा के अंदर में भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रही है। आने वाले समय में जो गरीब बहनें हैं, हमारी विधवा बहनें हैं, वो अनुकंपा नियुक्ति में शामिल नहीं होती थी, कैबिनेट में साइन कर दिया अभी चार दिन पहले, उनको भी उनका अधिकार मिलेगा।
हम्म।
प्रधानमंत्री आवास एक सपना है गरीब आदमी का, अट्ठारह लाख मकान रोक के रखे। आज फिर कहता हूँ, इस शहर में कोई भी एक भी मकान रुका है उस, उसमें शामिल होगा, सबका मकान बनेगा, सबके जीवन में जो है लगेगा मेरे जीवन का सपना पूरा हो गया, मुझको सब कुछ मिल गया। गरीब आदमी जानता है उसकी, उसका, उसका जो है मैंने देखा है इस बात को
जी ठीक है, महसूस किया आपने करीब से
कि जो है वो उसको मकान नहीं, उसके घर के अंदर में एक बिजली का कनेक्शन मिलेगा, एक, एक नल की टोटी मिलेगी, एक शौचालय होगा, लगेगा कि हाँ एक पूरा हो गया मेरे जीवन का सपना। यही उद्देश्य है हम लोग का।
आपके विधानसभा में सामाजिक समरसता, सद्भाव की भी बड़ी एक आवश्यकता रहती है। समय समय पर जो है आप लोगों ने प्रयास भी किया और उसका परिणाम भी है। विधानसभा चुनाव के समय में मुझे ध्यान आता है बृजमोहन जी निकले हुए थे, उस समय एक अलग वातावरण हुआ था, कुछ जगह स्थितियां ऐसी निर्मित हो गई थी। ऐसे में आपके ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी है कि सद्भाव और समरसता आपके विधानसभा में या रायपुर शहर में हमारी बनी रहे।
सौ परसेंट रहेगी, सौ परसेंट रहेगी। इस शहर के अंदर में अगर कोई दादागिरी करेगा, आतंक फैलाएगा, शांति भंग करेगा, जेल के अंदर में जाएगा, वो हमारा हो ही नहीं सकता है। और उन सबको कह देता हूं ये रायपुर शहर है, यहां पर आतंक अशांति फैलाने की कोशिश मत करना, गुंडागर्दी की कोशिश मत करना। अगर हम सद्भाव के साथ में इस शहर के अंदर में रहते हैं तो इस शहर के नागरिकों को पूरी शांति के साथ में रहने दें। हमारी माता बहनें रात के दो बजे तक के अगर सड़क पर निकलती तो उसका आदर सम्मान होना चाहिए। किसी ने छेड़खानी करने की कोशिश किया तो वो जेल के अंदर में जाएगा। वो कितने बड़े बड़े अप्रोच लगा ले, वो जेल से बाहर नहीं आएगा। इस बात का हम जनता को वचन देते हैं कि शांति कायम करना यह हमारी प्राथमिकता है।
बहुत बड़ी बात है,
इस शहर के अंदर में सद्भाव के वातावरण में हम सबके साथ में जाते हैं, कहीं हमारे अंदर में दुर्भावना नहीं है। और जो दुर्भावना फैलाने का बृजमोहन जी के विधानसभा चुनाव के अंदर में किया था, उसका जवाब दिया इस शहर की जनता ने बड़े लीड से जिताकर कि अगर सद्भावना को खराब करोगे तो उखाड़ कर फेंक देंगे हम कांग्रेस पार्टी को। उखाड़ कर फेंक दिया। फिर कह रहा हूं कि लोगों को बाहर से लाके इस शहर को डराने की कोशिश मत करना।
अच्छी बात, आपने अच्छा संदेश भी दिया। एक जब होता है जब चुनाव में किसको टिकट मिलेगी तो उसके पहले बहुत सारे दावेदार आते हैं, लेकिन एक परंपरा होती है कि जब किसी प्रत्याशी का नाम तय हो जाता है सब एकजुट हो जाते हैं। लेकिन लगातार कांग्रेस पार्टी ये प्रचार कर रही है कि इन्हें टिकट मिलनी थी, उन्हें टिकट मिलनी थी, टिकट का निर्णय आपके पक्ष में होता है तो कितना सब जिनके दावेदार थे सब
देखो संदीप जी, सारे लोग लगे हैं, और सब मंडल, वार्ड, बूथ, शक्ति केंद्र, ये यही भारतीय जनता पार्टी है। हम परिवार के रूप में काम करते हैं। आपके सामने बैठा है sunil soni, सांसद टिकट बृजमोहन जी को मिला, मैंने पूरी ताकत के साथ में लगा भारतीय जनता पार्टी जीतना चाहिए।
बिल्कुल।
अगर मैं पहले विधानसभा का टिकट मांग रहा था, एक बार, दो बार, तीन बार, नहीं मिली, कोई कोई दिक्कत नहीं, लोकसभा में पहुंचा दिया इस पार्टी ने मेरे को। जो जीवन का मैं कभी सोचा भी नहीं था कि मैं सांसद बन जाऊंगा, तो मैंने कभी टीवी के सामने, चैनल के सामने आके कपड़े नहीं फाड़ा। आज कोई नहीं फाड़ रहे हैं। यही निष्ठावान कार्यकर्ता, यही देवतुल्य कार्यकर्ता जो हम कहते हैं, ये, ये यही उसको प्रमाणित करता है। आज भी जो है वो सारे लोग लगे, ईमानदारी के साथ में लगे, पसीना बहा रहे हैं, मेरे साथ घूम रहे हैं वो, जितना मैं घूम रहा हूं उतना वो भी मेहनत कर रहे हैं, सब कार्यकर्ता मेहनत कर रहे हैं, एहसान है इनका।
हम्म।
और इनके, इनके सर को मैं कभी झुकने नहीं दूंगा। ये वोट मांग रहे हैं जनता के बीच में, अपनी बात को रखकर वोट मांग रहे हैं, वो बात पूरी होगी।
एक बात और आती है कि जो विपक्ष का आरोप रहता है कि इस, इस दौरान जो है, इस समय जो है साल भर में, जैसे आपने बताया कि भी इसका फायदा तो मिलेगा विष्णुदेव साय सरकार ने जो काम किया है, लेकिन चाहे पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी की बात करें, वो कह रहे हैं कि अराजकता का माहौल है, बेरोजगारी है, साल भर में जो है स्थितियां ये आ गई हैं, ऐसे में उपचुनाव आया है, आपको इन चीज़ों को भी फेस करना पड़ रहा होगा, किस तरीके से इनका मुकाबला आप करते हैं?
<laughs> अपने सरकार को झांक कर देखे मुखिया रहे हो आप। इस शहर में आतंक, भ्रष्टाचार का आलम, लोगों के अंदर में असुरक्षा, माता बहनों के साथ में अनाचार, आक्रोश था, आक्रोश। मैंने एक बार नहीं अनेक बार कहा है कि अपराधियों को लग रहा है मेरी सरकार है, ये छत्तीसगढ़ के लिए बड़ा दुर्भाग्य था। वो सोच रहे थे हमारी सरकार है, हमको संरक्षण मिलेगा, खुलेआम आतंक था। उसका परिणाम बृजमोहन जी विधानसभा का चुनाव लड़े थे, जब हम लोग गए थे एक मोहल्ले के अंदर में, हाँ, आठवीं बार चुनाव लड़ रहे थे, आठवीं बार वरिष्ठ नेता है, हाँ, धक्का मारकर कॉलर पकड़ ले, हिम्मत है किसी की, लेकिन हमने संयम बरता।
वरिष्ठ नेता।
हम भी छात्र राजनीति से आगे आ, आगे आए हैं, हमने गुंडागर्दी नहीं की। हम कोतवाली के अंदर में जाकर धरना देकर अपनी बात को रखकर इन अपराधियों को अंदर करो। हम भी उनके साथ में गुंडागर्दी कर सकते थे, हमारे साथ भी लोग थे, लेकिन दिवाली का समय था, इस शहर में अशांति नहीं फैलना चाहिए, त्योहार लोग शांति के साथ में मिला, यही दिवाली का समय था और शायद आज ही का दिन था।
ठीक, ठीक, ठीक कह रहे हैं।
तो ये, ये, ये जो है, ये हम लोग के स्वभाव में नहीं, फितरत में नहीं है।
झांके अपने कालखंड को, क्यों बदला आपको सरकार ने? बंद करो भ्रम फैलाना, अच्छा काम करो। जब सरकार नक्सलवाद समाप्त कर रही, साथ खड़े हो भाई, नक्सल मुक्त हो, मुक्त होगा ये छत्तीसगढ़, शांति आएगी और जो हमारा बस्तर स्वर्ग है वहां पर लोग जाएंगे।
वो तो कहते हैं आम लोगों को, आम लोगों को मार रहे हैं बोलते हैं जो भूपेश बघेल जी हैं, वो तो जो इनकाउंटर हो रहा है वो आम लोगों का हो रहा है, वहाँ के ग्रामीण लोगों का हो रहा है, ऐसा आरोप लगाते हैं।
लेकिन उनकी भाषा नक्सली नहीं बोल रहे हैं, न नक्सली कमांडर बोल रहे हैं, वो स्वीकार कर रहे हैं। सारे अखबार में हेडलाइन छपा है कि 35 लोग हमारे मारे गए। इस भाषा को नक्सली भी नहीं कह रहे हैं, उनके कमांडर नहीं कह रहे हैं। क्यों इस भाषा का उपयोग कर रहे हो? छोड़ो, राजनीति होती है, सरकारें आती जाती है, लेकिन अपना छत्तीसगढ़ है, शांत होना चाहिए, बंद होना चाहिए। नक्सलवाद के नाम पर लूट खसोट बंद होना चाहिए, शहरी नक्सली समाप्त होना चाहिए। एक वातावरण करो छत्तीसगढ़ में, कहीं तो, कहीं तो अपना कर्ज चुकाओ भाई, कहीं तो साथ दो आप, तब तो जाके हम बोलेंगे हमारा छत्तीसगढ़ सुधर छत्तीसगढ़। नारा से नहीं होगा ये, ये कर्म के आधार पे होगा। और इस ध-, इस धरती पे पैदा हुए हो तो कहीं ना कहीं अच्छा काम करके कर चुका दो भाई, याद करेंगे लोग कि कोई व्यक्ति जो है दूसरे दल के साथ भी खड़ा था।
इस तरीके से कार्य
अटल जी से शिक्षा लो,
किया। मोदी जी के साथ काम करने का आपको अनुभव मिला सांसदी अपने कार्यकाल में, कैसा अनुभव रहा आपका?
बहुत अच्छा अनुभव था। और कोविड कालखंड के अंदर प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो देश के लोगों की जान बचाना, ये प्राथमिकता थी, देश के साथ में विश्व के लोगों की जान।
एक मैं बीच में आपको टोकूं, कोविड का दौर आपने याद किया, कोविड के समय में आपकी भूमिका को लेकर बड़ा रहा कि आपने चाहे एम्स के माध्यम से, अन्य सुविधाओं के माध्यम से क्षेत्र की जनता को बड़ा लाभ पहुंचाया, उनको जहां पर आवश्यकता थी वहां पर आप खड़े नजर आए।
देखिए संदीप जी, उस कालखंड के अंदर में वास्तव में मेरे लिए वो सीखने वाला कालखंड था। बहुत सीखा मैंने उस कालखंड से। मुझको ये याद है इस बात का कि जब मैं संक्रमित था, केवल 18 दिन एम्स के अंदर में था, एक भी दिन मैं घर के अंदर में आराम नहीं किया, एक भी दिन नहीं किया। लोगों को बेड मिल जाए, ऑक्सीजन बेड मिल जाए, लोगों को इलाज हो जाए, बच जाए उसकी जान, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा हो जाए। जिस दिन हवाई जहाज चालू हुआ, जब मैं देखा इस सरकार जो है कोविड के अंदर में अपना जो योगदान नहीं दे रही है, मैं जाकर वहाँ स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन जी थे, हमने 267 करोड़ रुपया नगद लाया, पीपीई किट, एन नाइन्टी फाइव मास्क हमने कार्गो से लाकर यहाँ पे किया। हमने राजनीति नहीं किया। बृजमोहन अग्रवाल जी ने अपने कॉलेज को अस्पताल बना दिया। ये सब कि जनता बचे, मेरी जनता है, मेरे लोग हैं, उनकी जान बचना चाहिए, चाहे वो रायपुर का है, बिलासपुर का है, जगदलपुर का है, झारखंड का है, कहीं का भी, उसका एम्स के अंदर में इलाज होना चाहिए।
बेड नहीं था, भीड़ लगी थी, कतार लगी थी लोगों के अंदर में। कोशिश थी हमारी, हमने बलौदा बाजार के अंदर में, मंडी के अंदर में 400 बेड का 27 दिन में अस्पताल बनाया, 120 बेड हमने परमानेंट हमने कॉपर की हमने लगा दिया, ऑक्सीजन प्लांट का हमने लोकार्पण कर दिया। तो ये भाटापारा के अंदर जन भागीदारी के माध्यम से हमने धर्मशाला के अंदर में चालू किया, अभनपुर में हमने चालू किया, रायपुर के अंदर बृजमोहन जी ने चालू किया, सबने मिलकर हमने काम किया। उस कालखंड के अंदर में जिस प्रकार से जो केंद्र का पैसा आया था कि उस समय में अगर ये सरकार चाहती तो परमानेंट हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर सकती थी, जो मैं बलौदा बाजार का उदाहरण दिया।
हम्म।
लेकिन इंडोर स्टेडियम के अंदर में शामियाना लगाकर बेकारों को सुविधा नहीं देना, उसका ऑक्सीजन, आपके, आपके जितने बेड थे, आपके जो क्रिटिकल बेड थे उसके अंदर में ऑक्सीजन नहीं था। अस्सी, अस्सी बेड को हम, हमने लड़ाई लड़के जो है हमने कहा इसको, इसको ठीक करो। 3 बार पैसा प्रधानमंत्री मोदी जी ने दिया कि मेरे देश का एक हिस्सा है छत्तीसगढ़, वहां के लोगों को भी न्याय मिलना चाहिए इस कोविड कालखंड के अंदर में। लेकिन आपकी सोच नहीं थी।
हम्म।
सैकड़ों करोड़ रुपया था हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा गांव तक के, हमारा प्राथमिक उपचार केंद्र तक के हमारा खड़ा हो सकता था। जुनून नहीं था आपके पास में। आपके पास एक ही काम था कि मोदी की वैक्सीन मत लगाना। पाप किया है आपने, पाप कि लोगों को जब लोग मर रहे थे सेकंड कालखंड, हमने भी बहुत सारे अपने लोगों को खोया है। उस समय में कहते हो वैक्सीन लगाने से मर जाएगा, नपुंसक हो जाएगा। क्या मजाक कर रहे हो, कहां पे आप चुनाव लड़ने लायक हो? खुद अपने मन के अंदर में झांक के देखो और कुछ अच्छा काम करो और फिर उसके बाद जनता के बीच में आओ। लाशों का ढेर हो जाए देश जो है, हमारा छत्तीसगढ़ जो है, उसका प्रयास किया। आपकी भाषा आप केंद्र के नेता तक के बोलना चालू कर दिए। कौन मर गया वैक्सीन से? सब है, हम भी है, हम भी, हम भी लगाए, तीन तीन लगाए, आपके सामने बैठ के हम बातचीत कर रहे हैं।
अभी लगा है।
इस कालखंड में जो राजनीति करती है, मैं बोलता हूं कई बार आपके चैनल में, मैं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में केवल एक फर्क है। कांग्रेस पार्टी समस्या पैदा करके राजनीति करती है और भारतीय जनता पार्टी समस्या का समाधान करके राजनीति करती है। यह हमारा मूल मंत्र है। हम समाधान करेंगे, विकास करेंगे, इसी आवाज को लेकर हम जनता के बीच जा रहे हैं।
बस अंतिम एक दो प्रश्न मेरे और कि एक बात कही जाती है कि जो व्यक्ति दक्षिण से चुनाव लड़ता है, चुनाव जीतते हैं, क्योंकि लगातार बृजमोहन जी जीत रहे हैं, इस बार आप लड़ रहे हैं।
मैं आपकी बात को काट रहा हूं, जो होगा हमारी पार्टी करती है।
जी।
बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षाओं के आधार पर मैं राजनीति में नहीं आया।
जी।
मेरे साथ में जो होता अच्छा करती है। मेरे को पार्टी ने कभी खाली नहीं रखा, ये एहसान है पार्टी का मेरे ऊपर में।
और पार्टी हमेशा जो है वो अगर अच्छा काम करेंगे तो पार्टी आगे बढ़ाएगी। आप लड़ा रही है पार्टी, अगर लोकसभा का टिकट नहीं दिया तो विधानसभा लड़ा रही है। जो कहा था नेताओं ने कर रहे हैं। तो इस पार्टी से बहुत ज़्यादा अपेक्षा रख के आगे नहीं, पार्टी सबको देखते रहती है। मैं समझ गया आपका प्रश्न।
<laughs> अंतिम में मेरी बात यही है कि छत्तीसगढ़ की जनता की नज़र इस चुनाव पर है। दक्षिण विधानसभा के मतदाता जो हैं अधिक से अधिक अपने मतों का प्रयोग करें, घरों से निकलें और अपने मत का प्रयोग करें। इसका संदेश आप हमारे माध्यम से।
सबसे मैं प्रार्थना करता हूं भाई बहनों से, वोट डालने जरूर जाइए। आपका एक वोट बहुत कीमती है। इस एक वोट जो है वो शहर की दशा और दिशा को तय करता है। और आपने हमेशा सही लोगों का साथ दिया, आठ बार बृजमोहन जी को जिताया, बढ़ते क्रम के अंदर में जिताया। हमने भी आपके विश्वास को भंग नहीं किया है। आप एक वोट देंगे, आप एक वोट का कर्ज जो है हम विकास के माध्यम से चुकाएंगे, ये मैं आपको वचन देता हूं। हम और बृजमोहन जी दोनों मिलकर सांसद के रूप में दक्षिण विधानसभा भी उनके अंतर्गत आता है, जितनी केंद्र की योजना है, राज्य की योजना है, हम मिलेंगे दोनों मिलकर परिश्रम करके एक एक जनता को जो है उसका लाभ मिले, इस बात का प्रयास करेंगे।
हम्म।
आप वोट जरूर डालने जाइए, यही आपसे सबसे निवेदन है।
हमारे साथ थे भारतीय जनता पार्टी से दक्षिण विधानसभा के प्रत्याशी sunil सोनी जी। सोनी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।